हेलो, राधे राधे, आप सब कैसे हैं? मैं आशा करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। आज की tips एंड ट्रिक्स बहुत ही यूजफुल है, जिसके थ्रू आप अपने सारे काम को बहुत ही आसानी से कर सकेंगे और बहुत सारे पैसे भी बचा सकेंगे। तो चलिए देरी किस बात की और वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं। मेरी पहली टिप यहाँ पर चूड़ियों के लेकर के है। चूड़ियाँ हम लोग महँगी खरीदे या सस्ती खरीदे, लेकिन उनको हम लोग अच्छे से रखते हैं। लेकिन कभी सफ़र में जाना होता है तो उनको हम लोग कैसे रखें जिससे ये बिल्कुल भी टूटे ना। तो यहाँ पर देखिए मैं अपनी कांच की चूड़ियों को, जो हम लोग का जो चौड़ा रबड़ बैंड होता है बालों में लगाने के लिए, तो आप लोग इस चूड़ियों को उसी में अच्छे से फिक्स कर देंगे। ये बहुत ही आसानी से चूड़ियाँ इस रबड़ बैंड में अच्छे से आ जाएँगी। जो चौड़े रबड़ बैंड होते हैं, बस हम लोग को उन्हीं का यूज़ करना है। तो यहाँ पे करीबन आठ से दस चूड़ियाँ बहुत ही आराम से इस रबड़ बैंड में आ जाएगी अच्छे से। तो यहाँ पे देखिए चाड़ी सारी चूड़ियाँ अच्छे से फिक्स हो गई हैं। अब हम इन लोगों को चूड़ियों को कहीं भी रखें, अपने बैग में या पर्स में, तो ये बिल्कुल भी नहीं टूटेंगी, क्योंकि हम लोगों ने उसको अच्छे से पैक कर दिया है। तो आप भी कभी सफ़र में जाएँ या कहीं जाना हो तो आप अपनी चूड़ियों को इस तरह दो तीन रबड़ बैंड में अच्छे से रख सकती हैं। तो इससे बिल्कुल भी चूड़ियाँ नहीं टूटेंगी और काफ़ी लंबे समय तक चलेंगी। ये बहुत ही यूजफुल tips है, आप लोग ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। मेरी अगली टिप यहाँ पर रिमोट को लेकर के है। हम लोग रिमोट चलाते हैं, अचानक से उनके सेल्स खराब हो जाते हैं तो हम लोग सोचते हैं कि तुरंत लाके इसको चेंज करें, लेकिन जब आपके सेल इस तरह से खराब हो, काम ना कर रहा हो रिमोट, तो ज़्यादा कुछ नहीं करना है। यहाँ पे हम लोग घर में ही अपनी चीज़ों से उनको ठीक कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने थोड़ा सा फॉइल पेपर लिया है, तो फॉइल पेपर आप लोग इस तरह से ले लेंगी और लेने के बाद थोड़ा सा टुकड़ा हम लोग के जो सेल खराब हो गए हैं, काम नहीं कर रहे हैं, उस जगह पे इस तरह अच्छे से लगा देना है और अपनी जगह पे फिक्स कर देंगे। तो ये सेल, इन दोनों सेल में हम लोग को अच्छे से इसमें फॉइल पेपर लगाना है। इससे ये होगा जब हम लोग इसमें फॉइल पेपर लगा देंगे तो ये दो या तीन दिन बहुत ही आसानी से चलेंगे। ये नहीं है कि हम लोग को तुरंत सेल खरीद कर लाना पड़े। आप लोग इसको ट्राई करिएगा, इससे अच्छे से जो बैटरी है इसकी चार्ज हो जाएगी सेल्स की और ये अच्छे से काम भी करेगी। तो ये देखिए अच्छे से फिक्स करने के बाद जब आप अपने रिमोट को चलाएँगी तो ये बहुत ही अच्छे से चलेगा और दो तीन दिन तो बहुत ही आराम से चलेगा। फिर जाके आप मार्केट से दूसरे सेल ला के इसमें डाल सकती हैं। इमरजेंसी के लिए आप ऐसा कर सकती हैं जो बहुत ही यूजफुल है। आप इस tips को ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। मेरी अगली टिप यहाँ पर दाल को लेकर के है। दाल में जब हम लोग कोई भी मार्केट से सामान लेकर के आते हैं या दाल वगैरह चावल कुछ भी लेकर के आते हैं तो उसमें गांठ बहुत ही टाइट लगी होती है जो हम लोग खोल नहीं पाते। तो घर में ही हम लोग अपनी नोकदार जो चाकू होती है उससे अगर हम लोग इस गांठ को खोलेंगे तो देखिए बहुत ही आराम से खुल जाएगी और कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो आपके पास जब इस तरह से गांठ पॉलीथीन में लगी हो तो आप लोग चाकू की हेल्प से बहुत ही आसानी से उसको खोल सकते हैं। आप लोग ट्राई करके जरूर देखिएगा। मेरी अगली टिप यहाँ पर शिमला मिर्च को लेकर के है।
शिमला मिर्च हम लोग ला, लाते हैं लेकिन जब उसको काटते हैं तो उसके बीज चारों तरफ़ फैल जाते हैं तो हम लोगों को बहुत कायदे से उसको काटना भी पड़ता है। लेकिन आज ऐसा आसान तरीका बताऊँगी जिससे हम लोग की शिमला मिर्च बहुत ही आसानी से कट जाएगी। तो आपको पहले चारों तरफ़ से इस तरह से चाकू से कट लगाना है और बाद में हम लोग जब शिमला मिर्च काटेंगे तो जो इसके बीज हैं बिल्कुल आराम से अलग हो जाएँगे। फिर आपको ऊपर से दो तरफ़ से कट लगाना है। तो ये देखिए चार कॉर्नर हम लोग के अच्छे से तैयार हो गए। अब हम लोग एक एक करके शिमला मिर्च को इस तरह से फैला देंगे। तब आप देखेंगी तो जो बीज है शिमला मिर्च का, वो बिल्कुल अपनी जगह पे है और उसके बाद चाकू से कटकर हम इसके चारों कोने हटा देंगे। इससे इससे सारे बीज हम लोग के फैलेंगे नहीं और ना ही शिमला मिर्च में एको बीज आएँगे। ये बहुत ही आसानी से हो जाता है। अगर इस ट्रिक से हम लोग शिमला मिर्च काटेंगे तो हम लोग की शिमला मिर्च में बीज बिल्कुल भी नहीं फैलेंगे और बहुत ही आसानी से सारे बीज एक तरफ़ हो जाएँगे। तो यहाँ पर देखिए सारे बीज एक तरफ़ मैंने निकाल दिए हैं। उसके बाद ये शिमला मिर्च हम लोग बहुत ही आसानी से कट कर लेंगे और हम लोग को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो आगे से आप जब भी शिमला मिर्च को काटें तो इस ट्रिक से काटेंगी तो ये बहुत ही यूजफुल रहेगी और बिल्कुल साफ़ सुथरे से हम लोग शिमला मिर्च को काट सकते हैं। मेरी अगली टिप यहाँ पर इस पेपर को लेकर के है। सबसे पहले आप इस तरह का एक थोड़ा सा मोटा पेपर ले लेंगी, उसके बाद आप लोग इस तरह से इसको फोल्ड करेंगी। तो दो फोल्ड हम लोग को इस तरह से लगाने हैं, ये देखिए। तो इससे ये होगा कि तीन हम लोग के इसके कागज़ के तीन पार्ट बनके तैयार होंगे। इसका क्या यूज़ होगा अभी मैं आपको आगे दिखाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से ये तीन पार्ट इसके हो गए हैं। तो यहाँ पे जो हम लोग के जो कवर होते हैं चश्मे के, हम लोग के बेकार पड़े होते हैं, हम लोग यूज़ भी नहीं करते हैं। तो घर में कुछ चीज़ों को रखने के लिए या कभी सफ़र में जाते हैं, बड़े बूढ़े होते हैं, उनकी दवाइयाँ वगैरह कुछ रखनी होती हैं, तो हम लोग कैसे रखें? तो ये मैंने इस तरह के पार्ट्स इसलिए बनाए हैं क्योंकि हम लोग को ये पता चल सके कि किस टाइम कौन सी दवा देनी है। और अगर कोई दूसरा भी देना चाहे तो बहुत आसानी से जान जाएगा कि सुबह दवा किस टाइम देना है, दोपहर या शाम को। तो यहाँ पर देखिए मैंने जितनी भी टैबलेट थी मैंने सारी तीनों खाने में रख दिया अच्छे से। तो अब यहाँ पे क्या करना है, आपको एक पेन लेना है, आप स्केच पेन लें या कोई भी पेन लें, आपको सुबह और दोपहर शाम का इस तरह से नंबर लिख देना है। तो यहाँ पर देखिए मैं सुबह के मॉर्निंग में एम लिख रही हूँ और दोपहर के टाइम आफ्टरनून में मैं ए लिख दूँगी और तीसरे पार्ट में इवनिंग के समय ई लिख दूँगी। इससे ये होगा कि आप लोग बहुत आसानी से जान जाएँगे कि कौन सी दवा हम लोग को दोपहर में देना है, कि सुबह देना है कि शाम। इससे हम लोग को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर कोई दूसरा भी देना चाहेगा तो बहुत ही आसानी से दवा को दे सकता है। तो ये बहुत ही यूजफुल tips है, आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। कभी सफ़र में जाना हो तो जो बूढ़े बुज़ुर्ग लोग होते हैं उनके लिए बहुत ही यूजफुल tips है, आप ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। मेरी अगली टिप यहाँ पर अंगूठी को लेकर के है। हम लोग गोल्ड की अंगूठियाँ पहनते हैं, लेकिन कभी अंगूठी बड़ी हो जाती है, हम लोग के दूसरी उंगली में पहनना हो तो वो छोटी पड़ जाती है, बड़ी होती है, जिसकी वजह से हम लोग सोचते हैं इसको कैसे करें। लूज अंगूठी अचानक से कभी निकल भी सकती है और गिर भी सकती है, जिससे हम लोग का बहुत नुकसान भी हो सकता है। तो यहाँ पर देखिए आपको बहुत ही अच्छी टिप बताऊँगी। यहाँ पे लेना है हम लोगों को धागा, आप थोड़ा सा मोटा धागा लीजिएगा तो आप धागे को इस तरह से डबल फोल्ड कर लेंगी। धागे को डबल करने के बाद आपको इस तरह से अंगूठी में धागे को डालना है और बीच के पोर्शन से दोनों धागे इस तरह से निकाल लेना है। तो देखिए, आप लोग ध्यान से देखिएगा, इस तरह से जब हम लोग अंगूठी में धागा डालेंगे तो ये बहुत ही अच्छे से इसमें सेट हो जाता है धागा। ये हम लोग इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हम लोग के पास इतना टाइम नहीं होता है कि हम लोग जाके मार्केट जाएँ, अंगूठी को छोटी करवाएँ और बहुत टाइम भी लगता है। तो हम लोग अपनी अंगूठी को अगर लूज हो तो इस धागे की हेल्प से थोड़ा सा टाइट कर सकते हैं, जिससे हम लोग की अंगूठी बिल्कुल भी गिरेगी नहीं और अपनी जगह पे फिक्स रहेगी। तो ये देखिए, आप लोग ध्यान से देखिएगा, धागा इस तरह से आपको इस तरह से बार बार करना है। करीबन छह या सात पोर्शन हम लोग इस तरह से धागे के लगा देंगे। तो यहाँ देखिए, धागे को आप सीधा करेंगी, फिर अंगूठी के अंदर डालेंगी और इस तरह से निकाल लेंगी। करीबन आठ से दस बार आपको इस तरह से करना है ताकि आधी से ज़्यादा अंगूठी में इस तरह से धागा लिपट जाए। इस तरह से धागा हम लोग लपेटेंगे तो बिल्कुल भी धागा आगे खुलेगा नहीं और अपनी जगह पे फिक्स भी रहेगा। तो यहाँ पे देखिए धागा मैंने पूरे अच्छे तरह से इसमें लॉक कर दिया है। अब हम लोग को इसमें दो गांठ करीबन लगानी है तो एक गांठ मैंने लगा दी है, एक गांठ आप लोग और लगा दीजिएगा। इससे ये बहुत ही मज़बूत हो जाएगा धागा और उसके बाद एक काम हम लोग और कर लेंगे जिससे ये बिल्कुल मज़बूत हो जाएगा। दो धागे मैंने यहाँ पे अच्छे से लगा दिया है, दो बार गांठ अच्छे से, दो बार गांठ लगाने के बाद हम लोग यहाँ पे इस धागे को कैंची से छोटा कर देंगे। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा बड़ा ही धागा लिया था जिससे हम लोग को आगे दिक्कत ना हो कि धागा छोटा पड़ जाए। उसके बाद जो जहाँ पे हम लोगों ने धागा काटा है उसके दोनों पोर्शन आपको इस तरह से पकड़ना है और फिर माचिस की हेल्प से इसको थोड़ा सा जला देना है। जलाने पे ये होगा कि ये बिल्कुल अच्छे से चपक जाएगा, धागा बिल्कुल अलग अलग नहीं रहेगा। दोनों धागे अपनी जगह पे चपके रहेंगे और बिल्कुल भी अंगूठी से खुलेंगे नहीं। तो ये देखिए हम लोग की अंगूठी बहुत ही अच्छे से तैयार हो गई है। अब आपको क्या करना है, इस तरह से धागा लेना है, वो अच्छे से फिक्स हो गया। इस तरह हम लोग की अंगूठी देखिए थोड़ी सी कस भी जाएगी तो एकदम लूज थी, बार बार निकल रही थी, वो बहुत ही अच्छे से फिक्स हो गई है। तो ये देखिए आपकी भी गोल्ड की अंगूठी में इस तरह से प्रॉब्लम हो, ढीली हो या लूज हो तो आप लोग इस तरह से धागा लगा के अपनी अंगूठी को बहुत ही अच्छे से थोड़ी सी टाइट कर सकते हैं। आप आप इस टिप को ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, ये बहुत ही यूजफुल टिप्स है और बहुत ही काम की है। तो यहीं पे मैं अपनी वीडियो का एंड भी करूँगी। कल आपसे एक नई वीडियो में फिर से मिलूँगी। आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपके लिए और भी अच्छी अच्छी वीडियो लाती रहूँगी और आप लोग अच्छे से इसको लाइक भी कर।